नमस्कार, मैं पत्रकार हनुमान पूनिया और आप देख रहे हैं Aapni News और Aapni News के इवनिंग बुलेटिन में चर्चा करेंगे राजनीति की और राजनीति में सबसे ज्यादा फोकस रहेगा सिरसा। वहीं उससे पहले बात कर लेते हैं हरियाणा सत्र की। आज भारतीय जनता पार्टी की टिकटों का आज निर्धारण होकर और जो है दूसरी सूची आनी थी, लेकिन अभी तक वो नहीं आई है। ऐसे में आज देर रात को या कल की तारीख में हर हाल में भाजपा की दूसरी सूची जारी कर दी जाएगी। वहीं बात कर लेते हैं कांग्रेस पार्टी की। तो कांग्रेस पार्टी का आज जो इंडिया गठबंधन के तहत आम आदमी पार्टी से जो कल तक चर्चा चल रही थी कि पांच सीटें आम आदमी पार्टी को दी जाएगी, तो ऐसे में आज उनका गठबंधन टूट चुका है। जी हाँ, बता दें कि टिकटों के निर्धारण में देरी की जा रही थी, ऐसा आरोप आम आदमी पार्टी की तरफ से लगाया गया है और उसके बाद आज 20 प्रत्याशियों की टिकट आम आदमी पार्टी की तरफ से जारी कर दी गई है। तो ये एक बड़ा घटनाक्रम इसको हम कह सकते हैं। वहीं इससे पहले कल देर रात को कांग्रेस पार्टी की एक तीसरी सूची जारी की गई थी, जिसके अंदर उन्होंने कुल जो है वो नौ प्रत्याशियों के नाम उसमें शामिल किए गए थे। जो जिन प्रत्याशियों को टिकट दी गई है नौ में, जिसमें है थानेसर से अशोक अरोड़ा है, गनौर से कुलदीप शर्मा है, उचाना कलां से ब्रिजेंद्र सिंह है और टोहाना से परमवीर सिंह है, तोशाम से अनिरुद्ध चौधरी है, महम से बलराज डांगी और नांगल चौधरी से श्रीमती मंजू चौधरी है और बादशाहपुर से वरदान यादव और गुरुग्राम से मोहित ग्रोवर, इन नौ को जो है कांग्रेस पार्टी की तीसरी सूची में इनका नाम निर्धारित किया गया है, इनको टिकटें दी गई है। अब चौथी सूची कल आने के प्रबल चांस है और वो आने वाला वक्त बताएगा कि किसमें मतलब कौन से प्रत्याशी को जो है विश्वास जताया जाता है पार्टी की तरफ से। वहीं अब बात कर लेते हैं सिरसा की। तो सिरसा के अंदर कल जिस तरह से aditya chautala ने BJP छोड़कर इनेलो ज्वाइन की थी, तो आज उन्होंने नामांकन दाखिल किया है और चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की मौजूदगी में Dabwali के अंदर उन्होंने आज अपना नामांकन पर्चा जो है वो भर दिया है और उसके बाद में एक रैली का, एक कार्यकर्ताओं का कार्यक्रम किया गया था, उसके अंदर उन्होंने अपना संबोधन दिया और इसमें कहा कि जिस तरह से यहाँ पर उनको जो प्यार मिल रहा है उससे उन्हें पूरी उम्मीद है कि अच्छे मार्जिन से उनको Dabwali के लोग विधानसभा में भेजेंगे। और इसके अलावा लगातार अगर यहाँ से बात करें तो लगातार यहाँ से अमित सिहाग कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी हैं वो चुनाव प्रचार कर रहे हैं और दिग्विजय चौटाला जेजेपी के प्रत्याशी हैं वो भी अपने चुनाव प्रचार में डटे हुए हैं। और अब जिस तरह से आदित्य चौटाला ने इनेलो ज्वाइन कर ली है और इनेलो की टिकट पर वो चुनाव लड़ रहे हैं, तो उससे यह प्रतीत क्लियर हो रहा है कि त्रिकोणीय मुकाबला होने की संभावना है। तो ये एक बड़ा घटनाक्रम इसको हम कह सकते हैं। वहीं बात कर लेते हैं आम आदमी पार्टी ने जिन 20 लोगों को टिकट दी गई है उसमें दो टिकटें सिरसा जिला की भी है, जिसके अंदर सिरसा से रानिया विधानसभा क्षेत्र से Happy rania को आम आदमी पार्टी का प्रत्याशी बनाया गया है। वहीं Dabwali से Kuldeep gadrana को आम आदमी पार्टी का प्रत्याशी बनाया गया है। Kuldeep gadrana का काफी एक प्रभाव है, तो ऐसे में हो सकता है कि तिकोनिया की बजाय Dabwali में चौकोना मुकाबला भी देखने को मिल सकता है। ये आज की अब तक की अपडेट है। इसके अलावा बात कर लेते हैं रानिया की, तो रानिया में जिस तरह से कल जो रोड शो करके अपनी एक ताकत दिखाने का और एक ताकत समझने का जो काम जिस तरह से चौधरी रणजीत सिंह ने किया था, तो उसके बाद से अब लगातार वो अपने जनसंपर्क अभियान उन्होंने शुरू कर दिया है। नामांकन दाखिल अभी तक किया नहीं है, लेकिन आज उन्होंने अपना जो जनसंपर्क अभियान है वो धोतड़ गांव से शुरू किया था। उसके बाद में मंगालिया, फतेहपुरिया, मोहम्मदपुरिया, बालासर, गिंदड़ा, घोड़ावाली और गमोड़ा थेड़ी है, यहाँ पर उन्होंने अपने कार्यक्रम आयोजित किए हैं। तो यहाँ पर इनके अलावा लगातार पिछले करीब 20 दिन से जब से आचार संहिता लगी है तभी से अर्जुन चौटाला इनेलो के जो प्रत्याशी हैं वो जनसंपर्क कर रहे हैं और अपनी जीत को सुनिश्चित मान रहे हैं। लेकिन अब जिस तरह के जो माहौल चल रहे हैं उससे मुताबिक ये प्रतीत हो रहा है कि रानिया के अंदर अब की बार दादा पोते का जो है वो कड़ा मुकाबला होने की प्रबल आशा है, उम्मीद है। वहीं अगर ऐसा हो जाता है कि कांग्रेस पार्टी का अगर प्रत्याशी कोई जाट हो जाता है और विशेष तौर पर जाट में अगर संदीप नेहरा को कांग्रेस पार्टी का प्रत्याशी नियुक्त कर दिया जाता है, तो ऐसे में यहाँ पर भी चौकोना मुकाबला हो सकता है, जो समीकरण जिस तरह के बने हुए हैं, क्योंकि फिर उसके अंदर तीन जाट हो जाते हैं एक साइड और चौथा भाजपा की तरफ से शीशपाल कंबोज को जो प्रत्याशी बनाया गया है तो वो चौथा कैंडिडेट उसमें है। तो ऐसे में रानिया के अंदर जो अलग अलग जातिगत जो समीकरण है उसके मुताबिक ऐसा माहौल बन सकता है कि जैसे कंबोज बिरादरी है उनका जो काफी वोट बैंक है वो।
अपने बिरादरी के हिसाब से शीशपाल कंबोज को अगर चला जाता है तो नॉन जाट का भी जो फैक्टर चलेगा तो उसके अंदर भी शीशपाल कंबोज को बेनिफिट होने के आसार हैं। तो ऐसे में चौकोना मुकाबला हो सकता है और उस चौकोना मुकाबले के अंदर कोई भी बाजी मार सकता है, किसी भी प्रत्याशी की जीत हो सकती है, उसमें कोई अतिशयोक्ति वाली बात नहीं होगी। अगर कोई इस तरह से कोई चौथा या तीसरा या दूसरा कोई भी अगर इसमें बाजी मारता है तो इसमें हैरानी की कोई बात नहीं होनी चाहिए। वहीं बात कर लेते हैं ऐलनाबाद की, तो ऐलनाबाद की राजनीति फिलहाल बिल्कुल ठंडी है, क्योंकि इनेलो के जो प्रत्याशी हैं चौधरी अभय सिंह चौटाला, वो लगातार अपने पार्टी का पूरे हरियाणा स्तर के कार्यक्रमों में बिजी हैं। और उसके अलावा अब बात यहाँ पे करते हैं कांग्रेस की या फिर BJP की, तो उनके अभी तक प्रत्याशी निर्धारित नहीं किए हैं। तो ऐसे में यहाँ पर राजनीति बिल्कुल ठंडी है। और बात करते हैं सिरसा की, तो सिरसा के अंदर के अगर घटनाक्रम की बात करें तो आज हालांकि कल गोपाल कांडा ने कहा था कि आज के लिए कि एक गुड न्यूज मिलेगी, यानी कि उनको उम्मीद है कि आज BJP की तरफ से उनका जो हलोपा है उसके साथ संगठन उनका होगा गठबंधन, और उसमें उनको दो या तीन सीटें मिल सकती है, ऐसी उनकी उम्मीद थी, ऐसी आशा थी। उस आशा के आधार पर उन्होंने कल यह बोला था कि कल गुड न्यूज मिलेगी, लेकिन अब तक करीब सात बजने को है और अभी तक किसी तरह से ऐसी कोई सूचना BJP की तरफ से नहीं आई है। तो ऐसे में हो सकता है ये सूचना देर रात को या कल सुबह तक आ सकती है। वो क्या कुछ रहता है वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन उसके अलावा बात कर लेते हैं कांग्रेस के, यहाँ पर जो हाल ही के अंदर कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की है गोकुल सेतिया, तो गोकुल सेतिया लगातार दिल्ली में बने हुए हैं, लेकिन अभी तक उनको टिकट की, क्योंकि तीन जो सूची जारी हो चुकी है, तीन सूची में नाम नहीं आया है, ऐसे में उनके लिए चिंता का विषय भी उनका वो बना हुआ है। लेकिन उनके अलावा अगर ये चीज भी है कि एक जो चर्चा चल रही है वो ये है कि अगर कल की तारीख में कांग्रेस और BJP की तरफ से टिकटों का निर्धारण हो जाता है तो ऐसे में कई लोग, इन पार्टियों के कई लोग इनेलो में शामिल हो सकते हैं, ऐसे चर्चे वो लगातार चल रहे हैं, जिसमें कई बड़े लोग हैं जिनका नाम लेना अभी उचित नहीं होगा, लेकिन बता दें कि उनका चर्चा काफी ज्यादा चल रहा है, जिसमें एक नाम पहले पवन बेनीवाल का भी था, लेकिन कल हमने जिस तरह से पवन बेनीवाल से बात की तो उन्होंने कहा कि वो तो टिकटार्थी हैं और दिल्ली में बने हुए हैं। तो ऐसे में हो सकता है कि उनकी अगर टिकट कट जाती है तो उस स्थिति में कुछ भी उलटफेर हो सकता है, जिसमें चर्चा यह भी है, लोगों का जो कहना है वो यही है कि अगर कांग्रेस पार्टी की टिकट वीरभान मेहता को नहीं मिलती है तो वो इनेलो में जा सकते हैं, ऐसा चर्चा है। वहीं कांग्रेस पार्टी की टिकट ऐलनाबाद से पवन बेनीवाल को नहीं मिलती है तो वो भी सिरसा से चुनाव लड़ सकते हैं और इनेलो के वो प्रत्याशी के तौर पर वो काम जो है वो यहाँ पर प्रत्याशी बन सकते हैं। और अगर ऐसा हो जाता है तो फिर उसके बाद गोकुल सेतिया के लिए चिंता का विषय बन जाएगा। तो ये आज के बड़े घटनाक्रम जो समीकरण है वो हमने बताए हैं। इनके संबंध में आपका क्या कुछ कहना है? कोई और अलग बात आपको ऐसा हो कि जो पूछनी हो भी हम इस हमारे इस डेली इवनिंग बुलेटिन में डालें तो वह भी बताना। वहीं एक बात और बता देता हूं कि इस बुलेटिन के साथ हम अगर सिरसा के अंदर कोई बड़ी घटना होती है राजनीति के अलावा तो वो भी हम सूचना देने का प्रयास करेंगे। वो बिल्कुल इस जो लास्ट का जो दो या तीन मिनट के अंदर हम वो चीजें बताएंगे, लेकिन आज का कोई बड़ा घटनाक्रम नहीं है। लेकिन इतना कह सकता हूं कि राजनीति के अंदर कल दोपहर बारह बजे तक काफी उलटफेर होने के प्रबल संभावना है। ऐसा प्रबल ये संभावना इस तरह की है कि बड़े जो नेता है जो पार्टियों के, वहां पर उथल पुथल जैसे पूरे हरियाणा के अंदर जिस तरह की बनी हुई है उस तरह की यहाँ पर भी बनने की प्रबल संभावना है। और इसका कल शाम के एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि ये ये बड़े घटनाक्रम हुए हैं। हमारा एपिसोड जो किस तरह का आपको लगता है इसके बारे में आप कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको लगता है कि हम सटीक जानकारी दे रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें। हालांकि जिस दिन से हमने ये शुरू किया है जो डेली इवनिंग बुलेटिन, आज करीब पंद्रह दिन हो चुके हैं, तो उसमें आपका प्रेम प्यार सहयोग काफी सराहनीय रहा है और इसी तरह का प्रेम प्यार बना रहे और हमें आप जो है अपनी विचार अपनी सलाह जरूर देते रहें ताकि हम इसके अंदर और ज्यादा सुधार कर सकें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।